आज के इस AdornTalks Hindi podcast special episode में we have Trishla mam on AdornTalks। जब Trishla Mam और AdornTalks Hindi Podcast की जोड़ी बनती है तो आप तक इतना सारा नॉलेज, इतनी सारी ज्ञान, इतना सारा आपके पास सब कुछ वो आ जाता है जो लाइक ऑनलाइन कहीं मिलना ही नहीं वाला। हमने इस पॉडकास्ट में बात करी है होली के बारे में, होली क्यों बनाई जाती है, कितने प्रकार की बनाई जाती है, ये सारी बातें आपको कहीं नहीं मिलने वाली जो हमने इस पॉडकास्ट में करी है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, होलिका दहन का क्या एक्चुअल रिचुअल रहता है, कैसे आपको होलिका दहन की पूजा करनी चाहिए। लाइक आप, आपके घर में कोई छोटा बच्चा है से लेके कोई बड़ा इंसान है, कोई एजेड है, सब कैसे होली दहन की पूजा कर सकते हैं, होलिका दहन की पूजा कैसे कर सकते हैं। आप सबकी जितने भी कमेंट्स आते हैं, जितने भी आप फॉर्म फिल करते हैं, उन सब में परेशानियां जो लिखते हैं वो सारी ब्रीफ में जाके हमने बात करी है और उनके उपाय, होली स्पेशल उपाय की बात करी है कि कितना इंपॉर्टेंट होली और दिवाली का ये त्यौहार रहता है हम हिंदू फेस्टिवल्स में, और इसमें जो इतनी हाई एनर्जी रहती है, आप अपनी सारी मनोकामनाएं, अपनी सारी परेशानियां, जितनी भी परेशानियां हैं, जितनी भी ईवल चीज़ें, आप होलिका दहन के साथ कुछ छोटे-छोटे से उपाय करके, कुछ वैदिक उपाय जो कभी भी आपको नुकसान नहीं देंगे, ऐसे उपाय करके आप कैसे इन सब से छुटकारा पा सकते हैं। हमने इस पॉडकास्ट में एक बहुत स्पेशल चीज़ की बात करी है, बहुत स्पेशल बातें करी है। जब हमने बात करी राधा किशन जी की, जब हमने बात करी, जब मैम ने मेरे को बताया कि राधा किशन जी जब स्वर्ग में मिलते हैं और उनके बीच जो वन ऑन वन डिस्कशन होता है, मेरे लिटरली रोंगटे खड़े हो गए थे और चेस्ट में कुछ अजीब सी ऊर्जाएं फील हो रही थी, बहुत हैप्पी हार्मोन्स, मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकता। आई वाज सो हैप्पी, बहुत ज़्यादा हाई इमोशन। और ये एपिसोड हमने जयपुर में रिकॉर्ड किया। क्यों किया, सारी चीज़ें आपको इस पॉडकास्ट में मिलेगी। अब पॉडकास्ट के बाद आई ऑलवेज वांटेड, अभी रिसेंटली आपने देखा होगा मैं हर पॉडकास्ट में बोलता हूँ कि ऑडियंस के लिए मैम कुछ स्पेशल हो जाए। Trishla Mam ने होली की स्पेशल पोटलीज बनाई है। अब इन पोटलीज से कैसे आपको बेनिफिट हो सकता है, क्या सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। हमने एक वेबसाइट बनाई है आप सबके लिए, जितने भी लोग फॉर्म्स भरते हैं, कम्युनिटी ज्वाइन करते हैं, उन सब के लिए एक वेबसाइट बनाई है। वहाँ पे आपको सारी हाईली चार्ज, बिल्कुल प्योर एनर्जी के साथ, एकदम हीलिंग एनर्जीज के साथ वहाँ पे सारी चीज़ें मिलेंगी। और Trishla Mam की स्पेशल होली की पोटली उस वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी। फर्स्ट कमेंट में फर्स्ट डिस्क्रिप्शन के लिंक होगा, आप उस वेबसाइट पे जाके ये सारी चीज़ें देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं और ऑर्डर कर सकते हैं। This episode is one of my favourite episode, मजाक नहीं कर रहा हूँ। This episode is really high on energies, और जो स्पेशली उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा कृष्ण भक्त हैं, प्रेम की बातें हुई हैं, राधा जी का प्रेम की, सीता जी के प्रेम की, एक्चुअल में प्रेम क्या होता है और होली क्या त्यौहार है। This episode is literally grand. हम सब हिंदुओं के लिए होली का त्यौहार बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी तरह ये एपिसोड ऑनलाइन कहीं नहीं मिलने वाला। And enjoy this episode, enjoy AdornTalks Hindi Podcast, enjoy Trishla mam on AdornTalks, enjoy yourself. Happy Holi, happy Holi, happy Holi.
राधे राधे मैम।
जय श्री कृष्णा।
जय Shri Krishna ma'am. Welcome to AdornTalks Hindi podcast एक बार फिर से। पता नहीं कितनी बार बोलूँगा मैं। <laughs> uh, सबसे पहली चीज़ कि ऑडियंस अब यूज टू इट हो गई है कि कोई भी हिंदुओं का विशेष त्यौहार, कोई भी इम्पोर्टेंट फेस्टिवल आना है तो AdornTalks Hindi Podcast और आपका एक पॉडकास्ट आना ज़रूरी है, क्योंकि हम लोग बहुत सारे लोगों ने मेरे को पिछले पॉडकास्ट पे जो हमने सब सबसे पहली चीज़ तो आपको भी कंग्रेचुलेशंस बोलूँगा कि हमने एक पॉडकास्ट इंडस्ट्री में इतिहास रच दिया। जो हमने सोचा था कि हो जाएगा वो हो गया। हमने जो शिवरात्रि, महाशिवरात्रि का पॉडकास्ट रिकॉर्ड किया था आ, बोट में, वो इतनी तेज़ी से ग्रो हुआ, इतने पॉजिटिव कमेंट और लोगों ने लिटरली वो सारी चीज़ें फील करी जो हम उस टाइम पे कर रहे थे, चाहे वो मेरा आपके ऊपर जल डालना हो, चाहे वो हमारा पीछे से किसी बोट का भजन के साथ जाना हो, सारा एम्बियंस जो हमें उस समय फील हो रहा था वो ऑडियंस को फील हुआ और उसके लिए ही हम बहुत खुश थे। और आज हम जयपुर में हैं, मैं ऑडियंस को बता दूं लाइव लोकेशन आपको मिलती रहनी चाहिए। एंड हम सुबह से कुछ मैम के, हम मैम के शहर में हैं और मैम सुबह से मेरे को क्या क्या खिला चुकी है। लाइक मैं पहले जयपुर आया हूँ और मैं आज जयपुर आया हूँ, ज़मीन आसमान का डिफरेंस है। मैं पहले आया था पता नहीं क्या खाया था और आज जो खाया है वो बिल्कुल ही अलग, बहुत ही ज़्यादा स्वाद। बट मूविंग ऑन, आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे हिंदुओं में बहुत सारे त्यौहार बनाए जाते हैं, पर विशेष त्यौहार अगर हम देखें तो दिवाली, होली और बहुत सारे ऐसे और भी हैं, बट मेन इन दो को माना जाता है। और इन दोनों की मेन चीज़ों पे ही सारे आई गेस बहुत हाई एनर्जीज होती हैं। वो इतनी डिटेल में मैं जा नहीं सकता और ना मैं इतने अच्छे से एक्सप्रेस कर सकता हूँ जितने अच्छे से आप करोगे। तो आज का एपिसोड हमारा होली स्पेशल होगा। आ, होली पे आप लोगों को कौन सी remedies करनी चाहिए, कैसे होली बनानी चाहिए। बट सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये रहेगा, अब तो इंट्रोडक्शन की भी ज़रूरत नहीं है, <laughs> तो सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये रहेगा कि मैम होली बनाई क्यों जाती है, होली की क्या कहानी है?
होली की बहुत सारी कहानी है, आपको कौन सी पता है?
मुझे पता है और आई गेस बहुत सारे लोगों को कि हम होली बनाते हैं, छोटी होली और एक बड़ी होली बोली जाती है। छोटी होली में हम लोग होलिका दहन करते हैं, रात को बहुत सारे मोहल्ले वाले, सोसाइटी वाले और एरिया वाले बहुत ऐसे वो पहाड़ बनाते हैं और हम उनको जी।
भक्त प्रहलाद थे जो विष्णु भक्त थे, और उनके पिता जो थे वो चाहते नहीं थे कि वो विष्णु भक्ति करें, तो उनकी जो बहन है होलिका, उनके पास एक ऐसी चादर थी जिसको वो ओढ़कर अगर बैठ जाती थी अग्नि में तो वो जलती नहीं थी, वो भस्म नहीं हो सकती थी।
हम्म हम्म। अग्नि में वो भस्म नहीं हो सकती थी, ओके।
तो उनको यही कहा गया कि इनको अपने साथ अग्नि में लेकर बैठ जाओ और तुम तो भस्म होगी नहीं, बट ये भस्म हो जाएंगे, ठीक है, प्रहलाद के लिए।
जी।
पर भक्ति की शक्ति इतनी बड़ी थी कि उल्टा हुआ, प्रहलाद बच गए और होलिका दहन हो गई।
जी। दहन हो गई थी।
तो ऐसा कहते हैं कि बुराई पर अच्छाई की जीत हुई,
जी।
एक नकारात्मक शक्ति पर एक सकारात्मक शक्ति की जीत हुई,
राइट।
एक ऐसे अंधविश्वास की उस समय हार हुई जिसमें इंसान के अंदर या लोगों के अंदर मत था बहुत ज़्यादा मैं का,
हम्म।
मैं ही सब कुछ हूँ, मैं ही ईश्वर हूँ, उसकी एक अंत होकर कहीं ना कहीं भक्ति का उस समय एक उदय हुआ और भक्ति की जीत हुई।
जी।
ये तो एक पौराणिक कथा है जो सबको पता है, हर किसी को मालूम है।
जी।
हमारे छोटे-छोटे बच्चों के क्लास में भी ये कथा दी जाती है, पढ़ाई जाती है।
बताया जाता है, राइट।
लेकिन होली जो है वो और भी बहुत विशेष महत्व रखती है।
ओके, अब यहाँ से हमारा एक्चुअल कंटेंट आएगा, एक्चुअल राज वाली बातें पता लगेंगी, बताइए।
होली के दिन आपको पता है, अ, शिवजी और पार्वती जी का जब विवाह हुआ था तो उससे पहले माँ पार्वती ने बहुत तपस्या की थी शिवजी को पाने के लिए, ठीक है।
जी। हम्म। जी।
तो जब शिवजी नहीं मान रहे थे, नहीं मान रहे थे, तो कामदेव जो हैं उन्होंने माँ पार्वती की मदद की थी उनकी साधना को भंग करने के लिए, शिवजी की साधना और उनके हृदय में उनके प्रेम को जागृत करने के लिए।
ओके। शिव जी की साधना में। ओके।
तब क्रोध में आकर शिवजी ने उनको अपने तीसरे नेत्र से जला दिया था
कामदेव को।
कामदेव को।
ओके।
तो उनकी जो पत्नी है रति, उन्होंने बहुत उनके सामने अनुग्रह किया, शिवजी से बहुत विनती की कि मेरे पति को पुनः जागृत कर दीजिए।
हम्म हम्म।
तो ये जो फागुन की पूर्णिमा है, ये वही तिथि है जिस दिन कामदेव को पुनः जीवन प्रदान हुआ था।
जो होली का दिन है।
जी
ओके।
ठीक है।
जी।
तो होली प्रेम का भी प्रतीक है,
हाँ, क्योंकि कामदेव प्रेम के प्रतीक हैं, तो इसलिए।
ठीक है।
वाह।
इसी प्रकार से अब बात तो हम कभी भी कहीं भी किसी की भी करें, मेरे ठाकुर जी ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
<laughs> जी।
तो मेरे ठाकुर जी के जीवन की एक बहुत चर्चित कथा है
जी।
जिसे आपने बहुत सरलता से बहुत बार सुना होगा, दृश्यों में भी बहुत बार देखा होगा, पूतना वध।
हम्म।
एक राक्षसी आई थी और हाँ, उन्हें दूध पिलाया था और ठाकुर जी ने उनका वध कर दिया था।
जी, जो उनको फीड करने आई थी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। जो विश लगा के आई थी।
विष लगा के आई थी कि ठाकुर जी मर जाएं, लेकिन वो उल्टा ही हो गया।
हाँ। हाँ।
आपको पता है वो तिथि क्या थी?
सेम।
जी,
वो ओके, नाइस।
है ना?
हाँ।
तो अगर हम, मेरे कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना है कि अगर हम पता करने चलें तो हमारी ग्रंथों में इतनी सारी चीज़ें हैं जो उस विशेष एक तिथि से जुड़ी होती है।
जी।
केवल एक पौराणिक जो कथा चलती आ रही है वही नहीं होती है, बहुत सारी चीज़ें जुड़ी होती हैं।
हम्म हम्म।
होली प्रेम का बहुत बड़ा प्रतीक है, इसलिए ये राधा कृष्ण के प्रेम के रूप में भी मनाई जाती है।
जी।
बरसाने में आप देखेंगे जब से फागुन उत्सव चालू होता है, रोज कोई ना कोई कोई ना कोई होली मन रही होती है।
जी।
इसी प्रकार से होली वाले दिन अलग-अलग रंगों के साथ राधा कृष्ण का होली उत्सव मनाया जाता है।
जी।
फूलों से होली खिलाई जाती है, रंगों से होली खिलाई जाती है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्रेम का प्रतीक है।
रंगों से। ओके।
तो कहने का मतलब ये है कि होली जो है और बसंत, बसंत ऋतु जो होती है वो भी कहीं ना कहीं प्रेम का ही प्रतीक मानी जाती है।
हम्म हम्म।
बसंत पंचमी, बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया जब मैंने बोला कि बसंत पंचमी, पंचमी जो है वो हमारे हिंदुओं के सनातन धर्म का हिसाब से हमारा वैलेंटाइन डे है, प्रेम दिवस है।
हाँ, हाँ, हेट मिला।
तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि ये क्या है, ये क्या बोल रहे हैं। इतिहास को थोड़ा सा पढ़ने की, जानने की कोशिश करेंगे तो आपको पता लगेगा कि क्यों मैं आपको ऐसी कोई बात बोल जाती हूँ, क्यों मैं आपको एक छोटे से ज्ञान के अंदर ब्रह्मांड का पूरा का पूरा सार दे जाती हूँ।
हम्म। राइट।
इसे समझने की कोशिश करिए, इस पर तर्क वितर्क कुतर्क मत करिए,
जी।
ठीक। इसी प्रकार होली जो है वो प्रेम का प्रतीक मानी गई है।
हम्म हम्म।
होली के जो रंग हैं वो जीवन के अंदर प्रेम के अलग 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 रंग हैं।
ओके, मैं प्रेम के अलग अलग रंग एज इन, इसको थोड़ा सा आप एक्सप्लेन कीजिए।
मीरा की भक्ति है प्रेम,
जी।
राधा का संयम है प्रेम,
जी।
माँ सीता का त्याग है प्रेम,
हम्म।
माँ सती का अग्नि दाह है प्रेम,
वाओ।
पार्वती जी की साधना है प्रेम
हम्म।
और माँ गौरी की तपस्या है प्रेम।
वाओ।
ये प्रेम वो है जो हर किसी को समझ आता है।
हाँ।
अब इससे ऊपर प्रेम की परिभाषा बताती हूँ आपको।
बताइए।
सबसे ज़्यादा प्रेम किसको मिला है? ठाकुर जी को। उन्हें बाल रूप में बहुत प्रेम मिला, माँ का, सखियों का, गोपिकाओं का, अपने मित्रों का, सबका प्रेम मिला, है ना।
जी।
राधा रानी का सबसे बड़ा प्रेम राधा रानी का, जो प्रेम का प्रतीक है उससे प्रेम की प्राप्ति बहुत बड़ी बात है जो ठाकुर जी को प्राप्त हुई।
जी। हम्म।
प्रेम को पाना, प्रेम को अनुभव करना, प्रेम में खो जाना और उसके बाद उस प्रेम से विमुख होकर अपने कर्म और अपने धर्म के लिए उस प्रेम का त्याग कर देना, यह है मेरे कृष्ण का प्रेम।
वाओ। आ, एक स्टोरी मेरे को आ रही है, बीच में आपको रोक रहा हूँ, सॉरी। मैंने ये कहीं सुना था या मेरे को मम्मी ने कहीं सुनाया था जब मैं छोटा था कि कृष्ण जी इतने सुंदर थे, इतने अट्रैक्टिव थे कि जो बिल्कुल अट्रैक्शन और सुंदरता और सब बिल्कुल ब्यूटी परफेक्ट का प्रतीक माने जाते हैं वो है कामदेव। और जब कामदेव ने कृष्ण जी को देखा था तो वो भी पूरे मधुर हो गए थे कि यार ये तो बिल्कुल ही डिफरेंट है। तो ये स्टोरी सच है? बताइए एक बार ऑडियंस को, क्योंकि आप जिस हिसाब से बताओगे वो अलग जाएगा।
देखिए, मैं तो हमेशा कहती हूँ कि आकर्षण, प्रेम और वशीकरण ये मेरे ठाकुर जी के ही पर्याय हैं, है ना।
जी। हम्म। हाँ। जी।
और सुंदरता, उनकी सुंदरता आप शब्दों में बयान ही नहीं कर सकते।
हम्म।
आप सोचिए उनकी सुंदरता किस कहाँ तक होगी कि सिर्फ उनको सोचने मात्र से उनसे इतना ज्यादा प्रेम हो जाता है। दिख जाएंगे तो पता नहीं क्या ही कर जाएंगे।
True. I tell you, मेरे को नहीं पता आप लोगों को क्या फील हो रहा है, बट जब भी हम कृष्ण जी की बात करते हैं, सिर्फ बात कर रहे हैं, I don't know वो कैसे एक्चुअल में दिखेंगे, जब दिखेंगे मेरे को या कभी दर्शन भी होंगे, अगर मैं इतना खुश किस्मत रहा तो पता नहीं मेरी क्या हालत होगी, बट अभी सिर्फ बातें करने से मेरे को यहाँ से कुछ फील हो रहा है जो बहुत हाई है, और मैं बिल्कुल मजाक नहीं कर रहा, I swear कि बहुत ही ज़्यादा हाई एनर्जी यहाँ से फील हो रही है कि कुछ हो रहा है।
आपको पता है मैंने जयपुर क्यों चुना ये पॉडकास्ट के लिए?
बताइए।
एक तो जयपुर मेरे आराध्य का गढ़ है, मेरे आराध्य गोविंद देव जी यहीं पे विराजमान है।
हम्म। गोविंद देव जी।
दूसरा, जयपुर में ना रंगों का बहुत महत्व है।
जी।
आपको जयपुर में रंग बहुत मिलेंगे।
आज आपकी साड़ी भी बहुत ज़्यादा चमक रही है।
<laughs> जयपुर की है।
<laughs> ओके, बताइए।
तो जयपुर में ना रंगों का बहुत महत्व है और आपको जयपुर की कलाकारी में, दीवारों में, चित्रकारी में, कपड़ों में, हर जगह रंगों का एक विशेष महत्व मिलता है, है ना।
जी।
और जैसे मैंने कहा कि रंग जो है वो प्रेम के कहीं ना कहीं प्रतीक होते हैं।
हम्म, हम्म।
अगर हम बात करें प्रेम क्या है, प्रेम विरह भी है, प्रेम किसी को पाना भी है, प्रेम किसी को त्यागना भी है, प्रेम किसी के लिए बहुत परिकाष्ठा तक, कुछ भी किसी भी सीमा तक चले जाना भी है।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
प्रेम अच्छा भी है, प्रेम बुरा भी है। प्रेम एक आंख का आंसू है तो एक आंख की खुशी है।
हम्म।
प्रेम जिंदगी है तो किसी के लिए प्रेम मरण है।
हम्म। ट्रू।
तो प्रेम के जितने विविध रंग हैं ना, उतने ही विविध रंग हमारे पास होली में होते हैं।
हाँ, नाइस। अब हाँ।
ठीक, अब अगर हम यहीं पर बात करें कि होली क्यों मनाई जाती है, शिवरात्रि और होली, दिवाली, ये कुछ ऐसी सिद्ध रात्रियां हैं जिन पर पूरे ब्रह्मांड की ऊर्जा धरती के साथ अपना एक संपर्क बनाती है।
हम्म। हम्म, हम्म। ओके।
पूर्णिमा की रात्रि होली और अमावस की रात्रि दिवाली, ये जिस अंतराल पर आती हैं उतने अंतराल के अंदर अंदर ये जो ऊर्जा इस रात्रि में प्रवाहित होती है हमारी पूरी की पूरी पृथ्वी के ऊपर, उससे यहाँ का संतुलन बना रहता है,
दिवाली। वो तो मतलब सिर्फ ये दो इम्पोर्टेंट दिन की वजह से हमारा पूरा साल बैलेंस बनता है।
बैलेंस रहता है।
ओ।
अगर ये दो तिथियां ना हों या इन तिथियों पर उस ऊर्जा का प्रवाह ना हो तो सब कुछ बहुत खराब होता चला जाएगा।
हम्म। हम्म, मतलब पूजा और यज्ञ ना हो उस हिसाब से उनको बैलेंस करने के लिए तो चीज़ें ख़राब होंगी। आ, मैं वैष्णो देवी गया था, तो वहाँ पे भी मैंने देखा था कि वो लोग अलग से ना बहुत यज्ञ कर रहे होते हैं और सारी चीज़ें। तो मैंने जो जो मेन पुजारी जी हैं वो कनेक्टेड थे, तो मैंने उनसे बात की थी जब, तो उन्होंने बताया कि ये कल्याण, समाज कल्याण के लिए हो रही है। लाइक सिर्फ इंडिया नहीं, पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में जितनी भी ये नेचुरल कुछ भी इंसिडेंट होते हैं, भूकंप आते हैं, अर्थक्वेक आते हैं, ये उन सबको टालने के लिए यज्ञ चौबीस घंटे चलते हैं वहाँ। तो ये चीज़ सुन के मैं मतलब शौक था कि अगर हम बहुत नैरो विजन के साथ देखें तो हम कहते हैं कि आ, ये सनातन धर्म सिर्फ हमारा है, हिंदुओं का है, इंडिया का है। पर वहाँ पे मेरे को फील हुआ था और इतना प्राउड फील हुआ था कि मैं हिंदू हूँ, क्योंकि वो सिर्फ एक कोई समुदाय, कोई कास्ट, रिलीजन कुछ नहीं, वो पूरा जग कल्याण के लिए हवन कर रहे हैं कि कहीं पे भी, जापान में भी अर्थक्वेक आए तो उसके लिए भी यहाँ पे हवन हो रहा है। तो मेरे रोंगटे खड़े हुए थे वो सुन के।
जो ईश्वर से जुड़ा होगा, जो ईश्वर से प्रेम करेगा ना, उसमें मैं होगी ही नहीं, उसमें कोई धर्म होगा ही नहीं, उसके अंदर किसी भी चीज़ को लेकर मेरा कल्याण, मेरे परिवार का कल्याण, उसकी सोच इतनी होगी ही नहीं।
हम्म। हम्म।
वो जब भी सोचेगा वो पूरी प्रकृति के बारे में सोचेगा, वो जब भी सोचेगा वो पूरे ब्रह्मांड के बारे में, विश्व नहीं पूरे ब्रह्मांड के बारे में सोचेगा।
विश्व का सोचेगा। हम्म।
हम जब भी कोई पूजन करते हैं, हम जब भी कोई हवन करते हैं, हम जब भी कोई पाठ या मंत्र करते हैं, हम उसमें से कुछ परसेंट अपनी पूजा या अपना जो हम कर रहे हैं उसका फल हम यही नियमित ईश्वर को रखते हैं, संकल्प लेते हैं कि प्रभु इसके नियमित इतना प्रकृति को आप अच्छा बनाने के लिए, पूरे ब्रह्मांड के अंदर ऊर्जा का प्रवाह करने के लिए और छोटे-छोटे जो एक जीव जंतु होते हैं, सूक्ष्म से सूक्ष्म जीव जंतु जो होते हैं, उनके कल्याण के लिए हमारे नियमित ये हम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ठीक है।
जी।
और मेरे ख्याल से हर ब्राह्मण को ये करना चाहिए जब भी वो कोई पूजा पाठ करता है या वो जब भी कोई मंत्रोच्चारण करता है। आपने आज एक चीज़ देखी थी जब अपन आ रहे थे, मैंने आपको एक जगह दिखाई थी, एक मज़ार दिखाई थी मैंने आपको, और मैंने आपको कहा था कि ये है तो मुसलमानों की मज़ार, लेकिन इसे चलाते हिंदू हैं, हजरत गट्टे वाले बाबा, ठीक है।
राइट। सारे हिंदू हैं जी। राइट।
और वो वास्तव में हिंदू और मुस्लिम प्रेम का प्रतीक है,
हम्म।
ठीक है।
ट्रू।
मैं आज तक इस बात को नहीं समझ पाई हूं कभी कि ये धर्म की उत्पत्ति हुई कहाँ से है। ये मेरी एक बहुत बड़ी सर्च है कि ये धर्म की उत्पत्ति हुई कहाँ से है, क्योंकि जब ये पूरी की पूरी सृष्टि बनी थी तब तो हम सारे के सारे अपने ईश्वर के ही बच्चे थे।
हाँ हाँ।
हम उस परमात्मा के अंदर से निकली हुई सूक्ष्म आत्माएं थीं जिसे इस पृथ्वी पर रहने के लिए जगह मिल गई थी।
हम्म।
अब यहाँ पर आकर हमने बहुत सारी चीज़ों का डिवाइडेशन करना चालू किया, बहुत सारी चीज़ों को बांटना चालू करा। ठीक है, आप सब कुछ कर रहे हो, लेकिन कोई भी धर्म उठा लीजिए, किसी भी तरह का कोई भी आप उनका ग्रंथ उठा लीजिए, आपको उसके अंदर से इंसानियत मारने के लिए नहीं कहा जाता। और मेरे हिसाब से सबसे बड़ा धर्म ही इंसानियत है।
हम्म। हंड्रेड परसेंट।
मैंने इतने सारे लोग, सॉरी अगर मैं किसी को हर्ट कर रही हूँ, मेरा वो मतलब बिल्कुल नहीं है, लेकिन शायद आप बहुत मिसगाइडेड हैं इसलिए बता रही हूँ ये बात। मैंने इतने सारे लोगों को देखा है, हम कृष्ण भक्त हैं, हम ठाकुर जी से बहुत प्रेम करते हैं, हम कृष्णा डिवोटी हैं, हम राधा डिवोटी हैं, हम राधा रानी को बहुत मानते हैं, सारे दिन राधा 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 नाम का जाप करेंगे, गुरुओं से जाकर गुरु दीक्षा लेंगे कि हमें गुरु दीक्षा दे दीजिए, गुरु मंत्र दे दीजिए, हम उसका जाप करेंगे, लेकिन जीवन में कुछ सही नहीं हो रहा।
जी। हम्म।
हमने भी ठाकुर जी रख रखे हैं घर में, लेकिन हमारे यहाँ कोई कल्याण नहीं हो पा रहा। हमने भी बहुत सेवा करी है उनकी, लेकिन हमारे यहाँ कुछ नहीं हो पा रहा। क्यों? क्यों?
आज तक क्या किसने कभी अपने अंदर ये झांकने की कोशिश की कि इतना इतना भक्ति, इतना प्रेम, इतना भाव देने के बावजूद भी ठाकुर जी का वो प्रेम, वो आशीर्वाद हमें क्यों नहीं मिल पा रहा? राधा रानी का वो प्रेम, वो आशीर्वाद हमें क्यों नहीं मिल पा रहा?
क्यों?
रीजन क्या है?
क्या रीज़न है?
आपके अंदर प्रेम नहीं है।
ओके।
अब आप ये कहेंगे हमारे अंदर बहुत प्रेम है। मैंने कितने ऐसे कृष्णा डिवोटी देखे हैं जिनको दूसरे से कोई फर्क नहीं पड़ता,
हम्म, ये तो है।
कोई फर्क नहीं पड़ता। आपके सामने कोई रोग ले, कोई कुछ कर ले, आपको अगर इतनी सी पीड़ा हुई तो आप गाली गलौज तुरंत देना चालू कर देते हो।
बहुत ज़्यादा लाइक मेरे को इरिटेशन होती है जो बहुत ज़्यादा दिखावटी भक्त होते हैं।
ठाकुर जी को आप क्या दे पा रहे हो, कितना भोग लगा पा रहे हो, कितना श्रृंगार कर पा रहे हो, ये सब हटा दो। ठाकुर जी सिर्फ और सिर्फ प्रेम है।
हाँ, I agree 100%।
अगर ठाकुर भक्त के अंदर प्रेम नहीं है ना, तो उसके अंदर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है।
आई गेस उन्होंने सबसे लाइक उन्होंने सब कुछ सिखाया है, बट उन्होंने एक्चुअल वे में प्रेम करना भी तो सिखाया।
उन्होंने सिखाया ही सिर्फ प्रेम है और उन्होंने प्रेम की बहुत सारी परिभाषाएं दी हैं सबको, बहुत सारी परिभाषाएं दी हैं।
ओके। हम्म।
और सबसे अच्छी बात ये देखिए वरुण कि उन्होंने जिनसे प्रेम किया है ना, जब भी वो उस प्रेम से विमुख होने की कोशिश करे हैं, तब तब राधा रानी ने उनको उस प्रेम की नई परिभाषा सिखाई है।
थोड़ा एक्सप्लेन करो इसको और।
मैं एक बहुत छोटी सी आपको चार लाइनों की एक कविता सुनाती हूँ कि एक बार स्वर्ग में विचलित करते हुए एक दूसरे के समक्ष आ गए, एक दूसरे के सामने आ गए राधा और कृष्ण।
जी। ओके।
कृष्ण को देखकर राधा सकपकाई और राधा को देश देखकर कृष्ण मुस्कुराए।
ओके।
दोनों एक दूसरे को देखकर घबराए और कृष्ण ने धीरे से राधा से पूछा, कैसी हो राधे?
हाँ। हाँ।
तो राधा ने भी धीरे से जवाब दिया, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं द्वारकाधीश?
हम्म।
जो उन्हें काना काना कहकर पुकारती थी, उनके मुख से द्वारकाधीश सुनना बहुत अजीब लगा।
हम्म।
कृष्ण थोड़े परेशान हुए और अपने आप को संभाला और कहा, तुम मुझे द्वारकाधीश कह रही हो राधे?
हाँ।
तो राधा रानी बोली, हाँ, क्योंकि आप द्वारकाधीश हो गए हैं।
जी।
तो श्री कृष्ण ने कहा, कैसे?
हम्म।
तो राधा ने कहा, सच बतलाऊं, सुन पाओगे?
हम्म।
जो सच्चाई बताई तो सह पाओगे?
हाँ।
तो कृष्ण ने कहा, हाँ राधे, तुम जो भी बोलोगी मैं सुनूंगा और सहूंगा।
हाँ हाँ।
तो राधा जी ने उनसे कहा कि जब तक तुम प्रेम के साथ थे,
हाँ हाँ।
जब तक तुम प्रेम के साथ थे, तुम अपनी उंगलियों से बांसुरी बजाया करते थे और प्रेम से विमुख होकर तुमने सुदर्शन उठा लिया।
हम्म। हम्म। या।
जब तक तुम प्रेम में थे, तुम यमुना के मीठे पानी के साथ थे। जैसे ही तुम प्रेम से दूर हुए, तुम समुद्र के खारे पानी पर पहुंच गए।
हाँ।
कान्हा, अगर तुम मेरे कान्हा होते, कान्हा अगर तुम मेरे कान्हा होते तो तुम कभी भी द्वारकाधीश ना होते।
हम्म। वाओ।
अगर तुम मेरे कान्हा होते तो तुम सुदामा के घर जाते, सुदामा तुम्हें ढूंढते हुए तुम्हारे यहाँ कभी ना आते।
वाओ।
अगर तुम मेरे कान्हा होते तो तुम अपनी सेना, जिसके तुम राजा थे, राजा मतलब पिता, आप उसके पालनहार थे, आप वो सेना कभी कौरवों को ना देते, जबकि आपको पता था वो सारी की सारी सेना मर जाएगी।
हम्म।
आप प्रेम से विहीन होकर क्या हो गए, कभी सोचा है आपने?
Wow, like this is so depth.
और ठाकुर जी सुन रहे थे तो ठाकुर जी ने उनसे कहा कि क्या तुम्हें मेरी कभी याद नहीं आई?
हाँ।
तो बोली, मैं आपको भूली कब जो आप मुझे याद ना आते।
हाँ।
तो बोले, मैं तो बहुत रोता था तुम्हें याद करके राधे। तो का, तो राधा जी ने बड़ा सुंदर उनको जवाब दिया, बोले मैं तो रो भी नहीं पाई कान्हा, मैं कैसे रोती, इन आंखों में तुम बसे हो, आंसुओं के साथ निकल जाते तो।
डैम, आ, कितनी बढ़िया कॉन्वर्सेशन करी इन लोगों ने, भगवान ने।
तब राधा रानी ने उनसे, फिर ठाकुर जी ने राधा रानी से कहा कि तुम्हें लगता है तुमने प्रेम किया?
हम्म।
तो राधा रानी ने कहा, हाँ मैंने किया, मैंने आपसे बहुत प्रेम किया, और मेरा प्रेम का प्रतीक जानना चाहते हो, मेरे प्रेम को आप प्रमाणित करना चाहते हो, तो देखो ना, धरती पर कहीं भी जाकर ढूंढो, आप मेरे साथ खड़े पाओगे।
हाँ। जी। हम्म।
हर मंदिर हर घर में सिर्फ मुझे अपने साथ पाओगे।
हम्म।
आपने गीता जैसे ग्रंथ की रचना की, आपने गीता जैसे ज्ञान को दुनिया को दिया, आप गीता लिखने वाले स्वयं भगवान श्री कृष्ण बने। पूरी गीता में मेरा कहीं जिक्र नहीं है, राधा जी कहती हैं, पूरी गीता में कहीं मेरा जिक्र नहीं है, पूरी गीता में कहीं मेरा नाम नहीं है, फिर भी उसके समापन पे लोग राधे राधे ही करते हैं।
हम्म। वाओ,
प्रेम।
सो ब्यूटीफुल. बहुत सारे अपोजिट थॉट्स भी आ रहे हैं कि जैसे अब ये पूरी कॉन्वर्सेशन को ही अगर मैं एनालाइज कर रहा हूँ तो कृष्ण जी को उन्होंने समझाया, समझा, पर उसमें बहुत सारे कटाक्ष भी डाल दिए कि ये सारी चीज़ें, तो इसको कृष्ण जी की नज़र से अगर मैं देखूँ तो थोड़ा हर्टफुल हो गया। तो इसका उन्होंने क्या जवाब दिया उनको, और अगर नहीं भी दिया तो इसको हम कैसे प्रोसेस करें, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ से ना एक नई डायरेक्शन में भी कृष्ण जी को देखने लगेंगे कि कृष्ण जी ने क्यों ऐसा किया, कृष्ण तो क्योंकि उसके पीछे भी रीजंस, बट वो क्या है,
मायापति की माया तो कोई ना जान पाया,
बट <laughs> राइट,
है ना। पर देखो आ, मैंने जैसे आपको बोला, सबके प्रेम में अपनी अपनी गहराई है। राधा जी ने विरहा सही है तो वो विरहा ही सुना रही हैं, ठीक।
हम्म, हाँ, लाइक वो उनका पर्सपेक्टिव हो गया।
हाँ, उनके लिए कृष्ण सिर्फ प्रेम थे, उनके लिए कृष्ण वो थे जिनको उन्होंने चाहा, लेकिन ठाकुर जी के लिए केवल राधा नहीं थी, उनके लिए पूरा विश्व था, जन कल्याण था।
हम्म, हाँ, पूरा विश्व, हम्म,
उन्हें पता था कि जैसे ही ये महाभारत का युग खत्म होगा, ये द्वापर युग जैसे ही अंत होगा, वैसे ही कलयुग अपना पूरा का पूरा वर्चस्व लेकर खड़ा हो जाएगा और तब मैं नहीं होऊंगा, तब सिर्फ और सिर्फ यही मेरी गीता का सार होगा।
मेरी बातें होंगी, मेरी सिखाई हुई चीजें होंगी।
कलयुग से क्या जाएगा? ठीक है राधे, तुम मुझसे बहुत प्रेम करती हो, ठीक है राधे, तुम्हारा प्रेम सर्वोपरि है, तभी तो कहा गया है कि हे राधे तू बड़भागनी, कौन तपस्या कीन, जो तीन लोक के तारनहार वो तेरे अधीन।
हम्म,
तो कुछ तो होगा तुम्हारे प्रेम में जो ठाकुर जी आपके इतने अधीन हो गए। आपका प्रेम सर्वोपरि, आपका प्रेम सबसे बड़ा, लेकिन हे राधे कलयुग के अंदर इस प्रेम को कोई नहीं समझेगा, प्रेम की परिभाषा कोई नहीं जानेगा। WhatsApp से हाय हेलो शुरू होगी, ओयो के रूम तक आकर खत्म हो जाएगी और अगले दिन ब्लॉक हो जाएगी। ये होगा प्रेम की परिभाषा में जो आज हो रहा है।
राइट? आज कितने ऐसे कपल्स हैं जो बिना छुए, बिना एक दूसरे को टच करे हुए एक लंबा समय एक दूसरे से प्रेम कर लेते हैं और अपने प्रेम को साबित करने के बाद उस प्रेम को पाने के लिए सारी दुनिया की ताकत लगा देते हैं।
लाखों में कोई एक होगा, होगा भी तो।
तो प्रेम बचा कहाँ?
हम्म।
ठाकुर जी ने तो बहुत कोशिश की ये प्रेम सिखाने की, ये प्रेम बताने की, ये प्रेम जतलाने की। वो आज भी कोशिश कर रहे हैं, वो अपने वही भाव छोड़ के गए हैं, वो अपने वही त्योहार छोड़ कर गए हैं, लेकिन लोग जाकर प्रेम नहीं सीख रहे हैं।
वो जिद कर रहे हैं।
प्रेम नहीं कोई भी करना चाह रहा है, प्रेम का भाव ही नहीं है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है राधे, तुम ये कहती हो कि मैं प्रेम में ही सब कुछ पा सकती हूँ, तुम्हारे लिए प्रेम सबसे बड़ा है, मैं मानता हूँ प्रेम से बड़ा कुछ नहीं है। जहां प्रेम वहां ईश्वर, जहां ईश्वर वहां प्रेम।
हम्म। हम्म।
प्रेम सुंदर है, सुंदर ही शिव है और शिव ही ईश्वर है, ईश्वर ही शिव है, शिव ही सुंदर है और सुंदर ही प्रेम है। कैसे भी लो ना, प्रेम ही प्रेम है, ठीक।
लवली।
लेकिन उस प्रेम को ना कोई समझ पाएगा ना जान पाएगा, लेकिन लोगों के जीवन के अंदर परेशानियां भी होंगी। और मैं अपनी सृष्टि को अपने हाथों से मरता हुआ नहीं कर सकता, मैं लोगों को अपनी आंखों के सामने मरता हुआ नहीं देख सकता। तो उसके लिए मुझे इस गीता के ग्रंथ को लिखना बहुत ज़रूरी था।
वाओ, इतने सारे हजारों सवाल एक साथ आ गए मेरे दिमाग में, इतनी ज़्यादा हाई एनर्जी।
ठाकुर जी मत छेड़ो, एक तो आप मेरे गढ़ में बैठे हो, एक तो आप मेरे आराध्य के साथ हो, और वैसे ही यहाँ तो दिल के तार जुड़ रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो आप अभी ठाकुर जी मत छेड़ो।
हाँ, बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी है। मैं नहीं छेड़ता, वो खुद आते हैं, वो खुद कहते हैं कि बेटा चलो बताओ, बात करो मेरी।
ये प्रेम प्रेम हम ज़रूर डिस्कस करेंगे, और मैं तो चाहती हूँ कि हम ऐसा कुछ ज़रूर लोगों को बताएं कि हम उन्हें ये समझा सके कि राधा रानी के प्रेम में क्या था, ठाकुर जी के प्रेम में क्या था, रुक्मणी जी के प्रेम में क्या था, गोपियों के प्रेम में क्या था, उद्धव के प्रेम में क्या था।
जी,
हर किसी का एक प्रेम था।
सबका पर्सपेक्टिव चाहिए।
हाँ, और उस प्रेम की क्या विशेषता थी और ठाकुर जी क्या सिखाने और क्या बताने आए थे।
हम्म।
जैसे अभी महाशिवरात्रि पे मुझे बोला सबने कि शिव जी को नीलकंठ महादेव भी कहा जाता है क्योंकि उनके कंठ के अंदर जहर है
जहर है, विश्व है।
और वो उन्होंने जन कल्याण के लिए पिया था।
राइट।
तो मैंने ऐसा बोला कि देखिए, ईश्वर कोई भी काम बेवजह नहीं करते। ईश्वर के हर काम के पीछे एक रीज़न है और एक सीख है।
एब्सोल्युटली। सीख है।
अगर आप सीखना चाहो तो, अगर आप सिर्फ यही सोच के जाओ कि मैं चार फूल चढ़ाऊंगा, दो मिठाई चढ़ाऊंगा और ईश्वर मेरे पर प्रसन्न होकर मेरी मनोकामना पूर्ण कर देंगे, तो ये ईश्वर नहीं है।
जी। प्रसन्न हम्म।
ईश्वर आपको अपने साथ, आपको पता है ठाकुर जी आपको अपने साथ जोड़ते क्यों, इतना आकर्षण देते क्यों है अपने साथ जुड़ने का, कि आप उनसे सीखो,
क्यों? हम्म।
आप उनको और गहराई में जानने की कोशिश करो। मैं इतने लोगों को देखती हूँ, कथाएं सुनते हैं, इतने लोगों को देखती हूँ, पता नहीं कहाँ कहाँ क्या क्या सुनकर आते हैं, लेकिन आप ठाकुर जी को ही नहीं समझ पा रहे हो कि वो है क्या,
हम्म।
वो आपको क्या सिखाने आए थे, उन्हों, उनको आपको क्या बताना था, वो आपको कैसे बनाना चाहते हैं।
राइट।
इसी प्रकार हम सिर्फ ये देखते हैं कि शिवजी ने अपने कंठ के अंदर जहर रख लिया, क्यों? क्योंकि वो हमें बचाना चाहते थे। ये जहर पता है क्या है? ये एक संदेश है आज की जनरेशन के लिए। ये जहर आपको भी रखना पड़ता है, आपने भी रखा होगा वरुण, मैंने भी रखा है।
Hi, this your host varun wadhwa. ये आपको पता है, बट दूसरी चीज़ आपको नहीं पता है, नीचे सब्सक्राइब का बटन है जो फ्री है, आप दबा क्यों नहीं रहे हो? हम देख रहे हैं इतने सारे लोग ये वीडियोस देखते हैं, इतने सारे लोग AdornTalks hindi podcast को पसंद कर रहे हैं, पर सब्सक्राइब सिर्फ 17% लोगों ने किया है। तो अगर बाकी के लोग भी सब्सक्राइब कर देंगे तो हम शायद 1 मिलियन के ज़्यादा दूर नहीं रहेंगे। सो प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है, आपको हमारी मेहनत AdornTalks टीम की मेहनत पसंद आ रही है, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर करें और बेल आइकॉन जरूर दबा दें, क्योंकि हम हर वेडनेसडे फ्राइडे 9 पी एम शार्प आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन AdornTalks हिंदी एपिसोड निकालते हैं। और आपके जो भी सवाल हैं, जिन भी गेस्ट से सवाल हैं, आप नीचे दिए गए फॉर्म में पूछ सकते हैं। हम लोगों ने एस्ट्रोलॉजर्स अपने पास हायर करना शुरू कर दिया। सो, आपकी सेवा में AdornTalks hindi podcast की पूरी टीम हाजिर है।
हम्म।
ये वो जहर है जो हमें बार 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 अपमानित करके मिलता है, अपनों के द्वारा,
ओके। हाँ।
दोस्तों के द्वारा, हमारे उन लोगों के द्वारा जिनसे हम बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं। ये वो जहर है।
हम्म। जी।
जहर तो अपने ही देते हैं ना, अपने ही गिराते हैं नशे मन पे चल या बिजलियां।
ओए। बिजली, हाँ, राइट।
यस, तो ये वो जहर है और आपको कहीं ना कहीं इस जहर को यहीं पर रोकना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने इस जहर को यहाँ नहीं रोका, चाहे वो ईर्ष्या का हो, चाहे वो द्वेष का हो, चाहे वो अपमान का हो, नफरत का हो, गुस्से का हो, किसी भी चीज़ का, अगर आपने उसको यहाँ नहीं रोका तो ये क्या करेगा, नीचे जाएगा, आपको स्पॉइल करेगा,
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको ख़त्म करेगा, आपको बर्बाद करेगा। तो हमें हर रिश्ते को निभाने के लिए
जी।
महादेव की तरह एक कंठ के अंदर जहर को पालना ही पड़ेगा, जिसे ना आप उगल सकते हो ना निगल सकते हो। आपको उसको अपने साथ लेकर ही जीवन को चलना सीखना पड़ेगा। ये बहुत बड़ा संदेश है और बहुत बड़ी चीज़ है जिसे अगर कोई सीख गया तो रिश्तों में इतनी प्रॉब्लम्स आए ना ना लोगों के।
Hundred percent. What I feel, Krishna ji को, कृष्ण जी से हर कोई अट्रैक्टेड है, सब कृष्ण जी को पाना चाहते हैं, उनको महसूस करना चाहते हैं। पर कृष्ण जी, मैं, ये मेरी थॉट है, गलत भी हो सकता है, पर कृष्ण जी उनको चुनते हैं जैसे कृष्ण जी ने अर्जुन को चुना। तो सब अर्जुन है, पर कृष्ण जी उनको समझ आते हैं, क्योंकि देखो I feel कि सबसे ज़्यादा मिसअंडरस्टूड गॉड भी कृष्ण जी हैं। आप कृष्ण जी की हर एक बात के इतने सारे मतलब निकाल सकते हो जो कि बहुत एक्सट्रीम पॉजिटिव भी जा सकते हैं, बहुत एक्सट्रीम नेगेटिव भी जा सकते हैं, वो आपके माइंडसेट पे है। कृष्ण जी ने ये लिबर्टी आपको दी कि उन्होंने आपके बीच में आपको ये नहीं बोला कि यही करो, उन्होंने सब बता दिया, पर उसके साथ आपको हर एक चीज़ का एग्जाम्पल दिया। अब आपको कैसे सही चीज़ मिल रही है वो कृष्ण जी आपको चुन रहे हैं। आपके सामने सारी स्टोरीज हैं, पर आपको वो फील हो रही है, वो सही में जो कनेक्ट बन रहा है वो कृष्ण जी ही चुन रहे हैं कि कौन, और वो कौन क्यों चुन रहे हैं। I feel जैसे कि सपोज उन्होंने आपको चुना या मेरे को चुना या किसी जो भी ऑडियंस देख रही है उनको चुना, क्योंकि कृष्ण जी को उनमें पोटेंशियल दिखा कि वो आगे बहुत इसको लेके जा सकते हैं। ये, ये मेरे को थॉट लगता है कि मेरे को कृष्ण जी की या किसी इन, एक इंसान को, व्यक्ति को कृष्ण जी की वो बात तभी समझ आएगी जब वो उसके लायक होएगा। जैसे अर्जुन को सब कृष्ण जी ने तब बताया जब अर्जुन लायक था, वरना एक कमरे में बैठा के सब बता के रेडी करके भेज सकते थे, बट उसी समय बताया कि जब वो लायक था और वो कुछ बड़ा कर सकता है। तो कृष्ण जी को समझना भी अपने आप में एक पूरा जीवन है, एक जिंदगी जीने का तरीका है।
आप ईश्वर हो, गुरु हो, या आपका कोई भी रिश्ता हो, चाहे माँ बाप का हो, चाहे प्रेमी प्रेमिका का हो, चाहे हस्बैंड वाइफ का हो, कोई भी रिश्ता हो, आप जब तक इन सब चीजों में पूर्ण तरह से अपने आप को समर्पित नहीं करना सीख पाए, आप कुछ नहीं कर सकते।
हम्म। हाँ।
लोग हमारे पास आते हैं, गुरु माँ गुरु माँ बोलते हैं मुझे, और उनके दिमाग में क्या होता है, मेरी कुंडली के अंदर शनि ऑलरेडी खराब है, मेरी साढ़े साती चल रही है, मेरी ये महादशा चल रही है, मेरा ये चल रहा है, मेरा ये चल रहा है।
हाँ।
आप एक पात्र भरकर आ गए हो,
हम्म।
आपने ऑलरेडी एक पात्र को भर लिया अपने अंदर, अब मैं उसमें क्या डाल पाऊंगी, मैं आपको क्या ही दे पाऊंगी उसके अंदर, कुछ है मेरे पास देने के लिए?
राइट।
नहीं, कुछ भी नहीं।
तो आप ऑलरेडी मटका भर के आए हो।
हाँ, अगर मैं उनको सत्य सुनाने चलती हूँ तो उन्हें क्या लगता है, हमें ये चाहिए, हमें ये ही बताओ।
तो बेसिकली वो जो सुनना चाहते हैं बस वो उसी लिए आ रहे हैं।
समर्पण नहीं है।
हम्म।
और जिन बच्चों में मेरे समर्पण है, आप उनको कभी देखिएगा, आप ये कहेंगे कि वो आपको ऐसा सच में बोलेंगे कि हमें कुछ कहने की जरूरत ही नहीं पड़ती, ऐसा लगता है मन में भाव आते हैं और ठाकुर जी पूर्ण कर देते हैं।
हम्म।
क्यों? क्योंकि आपके हृदय में आपने उनको इस तरीके से बैठा लिया कि अब आपको आपकी चीजें बोलने के लिए या बताने के लिए किसी मंदिर में या किसी उपाय की जरूरत नहीं है जाके करने के लिए, वो आपके साथ सदा सर्वदा स्वयं ही चलने लग गए हैं,
हम्म।
क्योंकि आपने उनको अपने आप को पूर्णतः समर्पित कर दिया। किसी गुरु को पूर्णतः समर्पित होके तो देखो।
I believe that hundred percent.
तो अर्जुन के लिए कृष्ण उनके गुरु भी थे, और उन्होंने अपने गुरु के सामने क्या कहा, मैं अपने आप को पूर्ण तरह आपको देता हूं,
Hmm. राइट.
आप मेरे सारथी। कितनी बड़ी बात है, आप मेरे सारथी। अब आप ये गाड़ी 220 पे चला रहे हो या आप ये गाड़ी 100 पे चला रहे हो, मुझे डर नहीं है।
मेरा हंड्रेड परसेंट बिलीव है।
मैं बीच बीच में आपको टोकने, अरे ये गड्ढा आ रहा है देखो, अरे अरे आगे ट्रक है। आप सारथी हो ना, आप चलाओ, आपको जैसे चलाना है।
हम्म।
गड्ढे से भी आपको बचाना है, ट्रक से भी आपको बचाना है, मरना भी मैं नहीं चाहिए और मर भी जाऊं अगर यही लिखा है तो वो मौत भी आपसे मिलाने की हो, ये भी समर्पण आपके अंदर होना चाहिए।
ट्रू।
आप मुझे गिनती के दस ऐसे लोग लाकर खड़ा कर दीजिए जो अपने गुरु को इस हद तक सारथी मानने को तैयार हो और फिर उनके काम ना हो, आप जो बोलेंगे वो हारने को तैयार हूं मैं।
हम्म।
हम आज जयपुर क्यों आए हैं? मेरे सखा का विवाह हुआ दो दिन पहले, ठीक?
जी।
अब उसके नियमित मुझे अपने गुरु को भेंट देनी है, मिठाई खिलानी है, मुझे अपने गुरु का धन्यवाद करना है। कितने लोग कर रहे हैं ये परंपरा? मैं तो निभाने आई हूं, आपके साथ हूं,
जी।
मैं तो सब लेकर भी आई हूं, उनको देना भी है, उनको सब देके उनका धन्यवाद भी करना है कि आपके आशीर्वाद से ही ये सब कुछ हो पाया है। उनका धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। कितने लोग अपने गुरुओं के लिए ये काम करते हैं, लोगों के काम हो जाते हैं, उसके बाद वो पलट के थैंक यू भी बोलने नहीं आते हैं।
ट्रेंड चल रहा है कि लीव योर मेंटोर, कि एक बार आपने सीख लिया अब उनकी क्या ज़रूरत है, अब और अच्छा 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 उनसे अच्छा देखो और आगे बढ़ो लाइफ में।
एग्जैक्टली ट्रेंड बन गया है।
ये ट्रेंड बन गया।
तो देखो, आप फिर ये नहीं कह सकते कहीं ना कहीं किसी ना किसी पद पे जाकर आपको फिर अभाव तो होगा ही होगा, और वो अभाव तब तक पूर्ण नहीं होगा जब तक आपके अंदर पूर्ण समर्पण नहीं होगा।
हम्म।
मैं ये नहीं कह रही अंधविश्वासी बनिए,
तो हाँ, मेरा वही कंसर्न था कि अगर आप भगवान पे पूर्ण समर्पण कर रहे हो।
लेकिन विश्वासी तो बनिए। आप तो विश्वासी भी नहीं बन पा रहे। मैं ये नहीं कह रही कि आप अंधभक्ति दिखाइए, लेकिन भक्ति तो दिखाइए, आप वो भक्ति भी नहीं दिखा पा रहे
हम्म। क्योंकि प्रेम भाव नहीं है।
क्योंकि प्रेम भाव नहीं है।
राइट। प्रेम भाव से अब हम बात करते हैं होली की।
जी।
आ, जब हम ब्रिज की होली या हम मथुरा वृंदावन की होली की बात करते हैं तो उसमें बहुत सारी होली होती है। उसमें फूलों से भी होली होती है, रंगों से भी होती है, पानी से भी होती है और लट्ठों से भी होती है, लड्डू से भी होती है और लठमार होली भी होती है।
लड्डू, लड्डू
तो इन और कितने तरीके की होती है, क्योंकि मैं मिस कर दूंगा अगर और होती हैं तो।
यही होती है।
आ, फूल, रंग, लड्डू, सारे तरीके के लड्डू। अच्छा, लड्डू, मेरे को लड्डू वाले का नहीं आइडिया था। लठमार होली और पानी वाली होली। तो अ,
सत्रह तारीख को हमारे साथ खेलना लड्डू होली,
कैसे खेलते हैं, क्या बनाते हैं?
आना फिर देखना।
तो थोड़ा ऑडियंस के लिए, क्योंकि वो भी एक्साइटेड हो जाती है कि सारे मज़े वरुण भाई के क्यों है, आधे से ज़्यादा ऑडियंस जेलस इसलिए कि मैं आपसे इतनी ज़्यादा बार कैसे मिल पाता हूँ।
<laughs>
<laughs> आप बताइए थोड़ा सा उनको।
क्योंकि ये समर्पित है।
मे बी, हाँ, आई बिलीव, मैं, मैं जब भी बैठता हूँ यहाँ,
कभी कभी वरुण ने मुझसे कभी ये नहीं कहा, मतलब मैंने अगर सच बता रही हूँ, आप सबके सामने बोल रही हूँ, मेरा और वरुण का आज पॉडकास्ट होना था, पहले से ही प्री डिसाइडेड था, और मुझे ठाकुर जी का एकदम से आदेश आया कि नहीं मुझे आना है, और एक बहुत ज़रूरी चीज़ थी जो मुझे करनी थी, और मुझे अपने ईस्ट को भी, जबकि मेरा आने का प्रोग्राम दो दिन बाद का था कि मैं ये पॉडकास्ट करके फिर मैं जयपुर जाऊंगी और अपने आराध्य को, अपने गुरु को सारी चीज़ें भेंट करके आऊँगी।
हम्म,
लेकिन उनका जब मेरे पास में आदेश आया कि नहीं अभी होना है, तो मैंने वरुण को कॉल किया, और वरुण उस समय कहीं इवेंट पे थे। मैंने बोला वरुण कल का पॉडकास्ट है। बोले हाँ बिल्कुल है। मैंने कहा जयपुर चलें, वहीं करें? हाँ हाँ बिल्कुल। कब चलना है? मैंने बोला मैं तो फ्री हूँ, आप बताओ कब चलना है, जब बोलोगे तब निकल लेंगे। तो बोलते हैं मैं थोड़ा सा लेट हो जाऊंगा क्योंकि मैं एक इवेंट में हूँ, तो नौ साढ़े नौ बजे निकलते हैं। मैंने बोला ठीक है कोई बात नहीं, आप ट्रस्ट करेंगे हम रात को दो बजे, नहीं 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 साढ़े तीन बजे,
हम्म, साढ़े तीन बजे पहुँचे, साढ़े तीन बजे पहुँचे, चेक इन।
साढ़े तीन बजे रात को पहुँचे हैं।
हम्म,
और ये चीज़, ये समर्पण, अभी कोई दूसरा होता तो कहता कोई बात नहीं मैम आगे की डेट ले लेना, कोई बात नहीं वहीं कर लेंगे, आप इतनी दूर जयपुर जाएंगे और फिर वापस आना है, पॉसिबल नहीं है, और भी काम होते हैं।
आके कर लेंगे।
बट चाहे वो बात वृंदावन की हो, चाहे वो बात जयपुर की हो, या आगे अभी हमने बहुत सारी चीज़ें प्लान कर रखी हैं, बहुत सारी चीज़ें प्लान कर रखी हैं, बात कहीं की भी हो ना, जब भी मेरा एक कॉल जाता है और मैं बोलती हूँ वरुण यहाँ ऐसा करते हैं, इस बार ऑडियंस के लिए ये नया लेकर आते हैं, इस जगह पर जाकर उनको एक अलग आशीर्वाद मिलेगा।
बहुत कुछ आ रहा है आपके लिए, बहुत कुछ आ रहा है।
हाँ हाँ बिल्कुल बताइए कब, किस डेट पे, कैसे, मतलब मुझे इतना अच्छा फील होता है ना, मैं तो आपको जो बता पा रही हूँ वो एक बहुत अलग बात है, लेकिन जिस माध्यम से आ रहा है ना आपके पास, वो माध्यम भी पूर्ण तरह समर्पित है। शायद इसीलिए आप लोगों को वो चीज़ और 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 पॉजिटिव होके मिल जाती है।
Thank you so much. आज नहीं पूछूंगा कि how was I as a host, हमने बता दिया। दूसरी चीज़, अभी भी आई टेल यू, सुबह से मैम की लाइफ में भागा दौड़ी चल रही है, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। uh, हम लोग होटल में थे जयपुर का, मैम ने बढ़िया बढ़िया खाना खिलाया और उसके बाद पूरा टाइम चल गया। और अभी मैं मजाक नहीं कर रहा, ये रहा फ़ोन और आप टाइम देखो, लिटरली सात मिनट बाद एक बज जाएगा। पूरे हम साढ़े तीन बजे आए हैं, नींद पूरी नहीं है किसी की, सब चल रहा है, हसल चल रही है और अभी भी एक बजे और मैम पूरी एनर्जी के साथ एक्साइटेड बैठी हैं कि रिकॉर्डिंग करेंगे। सो दिस इज, और आपको लगता है कि हम हम पॉडकास्ट कहीं से भी कर सकते हैं, बट जो एनर्जी होती है ना, हम जैसे अभी आए वो बहुत डिफरेंट है।
बहुत ज़रूरी है।
जब हमने बोट पे पॉडकास्ट किया था, हम जैसे ही वहाँ बैठे थे वो हवा चल रही थी, एक अलग फील था। ऐसे ही जयपुर में एक अलग फील है, अलग खाना, अलग पानी हमने यहाँ का ग्रहण किया, पिया। और सेटअप लाना, सेटअप बनाना, परमिशंस लेना, कि आपको लगता है कि कहीं से भी परमिशन मिल जाएगी, पॉसिबल ही नहीं है।
नहीं मिलती।
क्या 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 कमर्शियल बोलते थे कि भैया इतना पैसा लगेगा शूट के लिए, इतनी सारी चीज़ें लाइट्स के, अगर आप अगर हम बस ये सेटअप घुमा देना तो आपको रियलिटी दिख जाएगी कि क्या ही बना हुआ है और यहाँ पे आपको क्या ही बन के दिखता है। So it's all for you and शायद ये लोग भी उसके हकदार हैं I guess. सो वो आ रहा है आपके पास मैम के थ्रू। सो thank you.
अ, नहीं, हम दोनों के थ्रू, पर हमारी बस कोशिश यही रहती है कि हम आपको ये सारे जो हमारी मेहनत है, ये हमारा एफर्ट्स है, देखिए हम तो ईश्वर की इतनी कृपा है, हम एक जगह बैठकर एक कमरे में, वरुण के पास भी बहुत जगह है, मेरे पास भी बहुत जगह है, हम एक जगह बैठकर ही आपको बहुत कुछ दे सकते हैं। लेकिन हम जो ये कोशिश कर रहे हैं ना, सिर्फ इसलिए क्योंकि हम आपको जो भी दे रहे हैं वो आपके जीवन में आपको लगे और एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ लगे और एक बहुत बड़े आशीर्वाद के साथ लगे।
Right.
आपको जो भी चीज़ हम बता रहे हैं ना, उस पर ठाकुर जी की कहीं ना कहीं हम पर भी कृपा होनी चाहिए, ताकि वो चीज़ आपकी जाते ही आपके पास सिद्ध हो जाए। बस यही मनोकामना, यही भाव है, यही आशा है।
हम्म
और अगर आपके जीवन में बदलाव आते हैं तो धन्यवाद, आप ठाकुर जी को धन्यवाद ज़रूर करा करिए।
जी, उनके सामने सिर झुकाइए और हम आप लोगों के लिए कर रहे हैं मेहनत। मूविंग ऑन, हम होली की बात कर रहे हैं। uh, थोड़ा सा आप बताइए लड्डू वाली होली, क्योंकि मेरे को बिल्कुल नहीं पता क्या कैसे होता है, क्या होता है।
लड्डुओं से होली खेली जाती है, तो लड्डू को जैसे अपन, हाँ हाँ, ऐसे ऐसे ही होता है।
हम्म हम्म हाँ, जैसे हम गुब्बारे मारते हैं वैसे लड्डू। अरे वाह, जैसे बड़ी टेस्टी होली होगी, देसी घी की होली।
<laughs>
ओके, सो अब
होली पर कुछ बहुत विशेष भी होता है, जैसे कि वृंदावन के अंदर हमारे बांके बिहारी को होली वाले दिन
जी।
शिट। <laughs>
बताइए।
होली के दिन हमारे बांके बिहारी के यहाँ पर एक विशेष भोग लगता है जलेबी का, ठीक है।
ओके।
और इसी प्रकार से जिस दिन होली दहन होती है उस दिन भी बहुत विशेष चीज़ें करी जाती हैं। जैसे कि आपके जीवन के ऊपर अगर बहुत ज़्यादा नकारात्मकता है, बहुत नेगेटिविटी है, या आपकी लाइफ में सक्सेस आपको नहीं मिल पा रही है, या आप कहीं पर बहुत ज़्यादा स्टक हो गए हैं मेंटली, फिजिकली, फाइनेंशियली, आप कहीं भी बहुत ज़्यादा स्टक हो गए हैं, तो आपको होली की रात्रि जब जलती है उससे पहले आपको गोबर के सात कंडे ले लेने हैं छोटे-छोटे, और उसके बीच में आपको होल कर लेना और उसकी एक माला बना लेनी है, और अपने सिर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार घुमा के आपको उसको जलती हुई अग्नि में प्रज्वलित कर देना है, जो होली की अग्नि जलती है।
मेंटली या सिचुएशन। ओके। ओके। हम्म।
ये कार्य बहनें अपने भाइयों के लिए भी कर सकती हैं, है ना।
ओके। जी।
इससे भाइयों की दीर्घायु होती है, इसको करने से भाइयों के भाग्य में वृद्धि होती है, और इसको करने से भाई बहन के बीच का प्रेम हमेशा बढ़ता रहता है,
वाह, ओके। दीर्घायु मतलब
लंबी आयु।
लंबी थोड़ा थोड़ा अपना थोड़े से लाइट वर्ड यूज़ किया करो, क्योंकि इंटरनेशनल ऑडियंस भी देखती है और काफ़ी मैं अभी मैं स्टार्ट्स देख रहा था, बहुत यंग इंटरनेशनल ऑडियंस देख रही है, मतलब मेरी उम्र के बच्चे जो शायद इंडिया में कभी आए भी नहीं है पर उनके घर का माहौल इंडियन है, वो पॉडकास्ट देख रहे हैं आपके बहुत सारे। तो प्लीज़ उनको ना, जैसे मेरे को बहुत सारे वर्ड नहीं समझ आते, उनको भी नहीं आते, तो थोड़ा सा मिक्स करके बताया करिए आप।
कभी-कभी ऐसा होता है कि आ, कुछ-कुछ विशेष जब पूजाएं होती हैं हमारे यहाँ या कोई बहुत विशेष अनुष्ठान होता है, तो उस समय मैं और कान्हा भैया, मतलब जो मेरा ब्रदर है छोटा वाला, मैं और कान्हा बहुत सारी चीज़ें संस्कृत में ही बात करते हैं।
जी। हम्म। वाओ।
हम संस्कृत के ही वर्ड्स यूज़ करते हैं एक दूसरे को चीज़ें बताने के लिए।
हाँ, हाँ। हाँ।
तो अगर ऐसा कभी कोई पॉडकास्ट हुआ फिर क्या होगा बच्चों आप लोगों का?
कुछ सीरियस सर के ऊपर से जाएगा, पर हम हम श्लोक समझ के सुन लेंगे कि हाँ हमारे लिए मंत्र पूजा हो रही है।
<laughs> जी, तो होली दहन का बहुत विशेष महत्व होता है। ऐसा कहते हैं कि जिस दिन होलिका दहन होती है रात्रि में, बहुत सारी नकारात्मक ऊर्जाएं प्रकृति की खत्म हो जाती हैं। आपको पता है जब दिवाली की रात्रि होती है उसके बाद से बहुत सारी तंत्र मंत्र नकारात्मक शक्तियां हमारे ब्रह्मांड के अंदर भ्रमण करने लगती हैं बहुत तीव्र गति से, ठीक है।
ओके। तेजी से।
तो तब से लेकर और होली तक का जो समय होता है वो ब्रह्मांड के अंदर बहुत तेजी से भ्रमण, भ्रमण कर रही होती हैं।
जी।
और होली की रात्रि पर होलिका दहन में वो सारी की सारी जो नकारात्मक शक्तियां होती हैं वो प्रकृति से और ब्रह्मांड से हट जाती हैं, ऐसा बोला जाता है।
हम्म। ओके।
होली की रात्रि में जिन लोगों को धन संबंधी बहुत सारी दिक्कतें हैं, वो पांच हल्दी की गांठ, पांच कमल गट्टे और पांच गोमती चक्र अग्नि के सात फेरे लगा के सातवें फेरे में अग्नि में डाल दें, भेंट कर दें।
हाँ जी।
और उसके बाद वहीं खड़े होकर विष्णु जी से और माँ लक्ष्मी जी से प्रार्थना करें कि हमारे जीवन में जो ये अभाव है, परेशानियां हैं, ये दूर हो, इसके लिए आप हमें आशीर्वाद दें।
जी, ओके। आ, सबसे पहले मैं उन ऑडियंस की बात करना चाहूँगा जो पॉडकास्ट देखती है, बहुत ज़्यादा उपाय नहीं करना चाहती बट वो पॉडकास्ट देखती है, सुनना चाहती है सब कुछ, और वो पूजा भी करती है। आ, उनको उपाय नहीं करने पर उनको ये जानना है कि हम कैसे, जैसे बहुत जनरल फैमिली एक, एक फैमिली देख रही है, उनको होलिका दहन में जाना है, उनके मंदिर में आसपास होलिका का महत्व वो बना होगा, आ, सबके कम्युनिटी में होगा। तो पहली चीज़ तो मैं अभी एक सवाल इससे पहले ये पूछता हूँ कि अभी मैं जब आ रहा था तो लोगों ने पूरा सेटअप बनाना स्टार्ट कर दिया, वहाँ पे बहुत सारी लकड़ियाँ और सारा, तो ये अभी होली आने में टाइम है, ये अभी से ही क्यों शुरू हो गया?
वैसे तो ये होली का आठ दिन पहले से होला अष्टक लग जाता है, तब से ये स्टार्ट होता है और तब ये चुन चुन के लकड़ियां वहां पर रोज इकट्ठी करी जाती हैं।
ठीक है, कि सब अपनी अपनी लकड़ियाँ ला के रख सकते हैं।
हाँ, है ना, और इसमें बहुत सारी चीजें करी जाती हैं।
ओके,
तो ये आठ दिन के अंदर रोज उसका पूजन होके वो सारी चीजें वहां पर, बिल्कुल बिल्कुल, तभी तो वो कार्य करेगा, तभी तो उसको इतना पावरफुल माना जाता है उस अग्नि को, तभी तो इतने सारे उपाय उस अग्नि के लिए कराए जाते हैं।
उसको भी सिद्ध किया जा रहा है बेसिकली। वाह, हाँ जी, राइट।
ठीक है,
मैं मेरे घर के पास ही जब मैं आ रहा था गुड़गांव के लिए तो फर्स्ट फ्लोर जितना वो पूरा बन गया था।
हाँ,
वाह, ओके। दूसरा सवाल, जिनको कोई उपाय नहीं करना पर पूजा करने जाना, तो वो कैसे, क्या प्रॉपर ढंग होता है कि उनको जला के क्या उनमें भेंट कराए और क्या कितने चक्कर मारने चाहिए, कैसे परिक्रमा करें वो?
सात परिक्रमा करनी है और रोली, चावल और थोड़ा सा जल का छींटा आपको वहां करना होता है।
ठीक है जी,
अग्नि जब जलती है उससे पहले, ठीक है, और जब अग्नि एकदम से जब प्रज्वलित करते हैं तब आप हल्का सा कच्चे दूध का छींटा दे दीजिए, बहुत ज्यादा नहीं, सिर्फ दो या तीन बूंदें आपको कच्चे दूध की, हाँ, उस समय दे देनी होती है।
ओके, बूंदे, ठीक है। और जब हम परिक्रमा कर रहे हैं सात बार, कुछ मंत्र बोलना है?
सात बार जब परिक्रमा कर रहे हैं, हाथ आपके नमस्कार होते हैं, और आप परिक्रमा करते समय आपको जो भी आपके इष्ट है उनका कोई भी नियमित जो आपका मंत्र है वो बोलते हुए आपको परिक्रमा करना है।
राइट, लवली। अब ये सब के लिए हो गया, जैसे मेरी फैमिली जा रही है, हमें उपाय नहीं करने पर हमारे को पूजा करके आनी है, ऐसे अब सब पूजा कर सकते हैं। अब हम आएंगे जिन लोगों को इस रात्रि में अपनी परेशानियों से मुक्ति चाहिए, जिन लोगों को सारी प्रॉब्लम से बाहर निकलना है, उनके लिए बात करते हैं। तो अब हम मेन सेगमेंट पे आते हैं जिसके लिए पब्लिक बेकरार रहती है कि अब मैम उपाय बताएंगी। तो हमारे को सबसे पहले सबसे ज़्यादा जो परेशानी आती है आपके पॉडकास्ट के कमेंट्स में हमने देखा वो आती है रिलेशनशिप से, कि हम हाउसवाइफ हैं, हमारे घर में आ, हस्बैंड की फैमिली की तरफ से बहुत नेगेटिव आ रहा है, बहुत कुछ गलत है, कुछ पॉजिटिव नहीं है, तो वो कैसे अपना रिलेशन उनके साथ अच्छा कर पाए?
48 दाने आपको काली उड़द की दाल, साबुत दा, काली उड़द की दाल के ले लेने हैं और 27 दाने आपको साबुत चावल के ले लेने हैं।
जी।
उसके अंदर आपको थोड़ा सा कपूर रख देना है। आपको जिससे भी दिक्कत है उस व्यक्ति का नाम 7 बार बोल देना है। उसके बाद आपको 3 परिक्रमा करके ये सारी सामग्री आपको अग्नि में डाल देनी है और उसके बाद आपको अपनी 4 परिक्रमा पूर्ण करनी है और ईश्वर से प्रार्थना करनी है कि मेरी लाइफ में जो ये प्रॉब्लम है ये दूर हो जाए और मेरे को इसका अच्छा रिजल्ट या इसका बहुत जल्दी प्रभाव मिलने लग जाए।
ओके। बहुत सारी, अभी मैं लेडीज़ की ही बात करता हूँ जिनके हमने कमेंट्स सेग्रीगेट किए थे, तो उनका ये सवाल था कि उनको बहुत सारे लोगों को शक है, बहुत सारे लोग श्योर हैं कि उनके हस्बैंड का ऑफिस में या कहीं पे काम करने की जगह पे एक्स्ट्रा मैरिटल या कुछ ऐसा चल रहा है, तो वो क्या करें?
आपको 7 लौंग ले लेनी है और 7 लौंग को आपको सिंदूर के अंदर डाल लेना है और आपको उसको एक या तो पत्ते के ऊपर रख लीजिए, पान के पत्ते के ऊपर, या आप एक पेपर के ऊपर रख लीजिए। आपको अगर उस व्यक्ति का नाम पता है जो आपके रिलेशनशिप में आ रहा है, कोई ज़रूरी नहीं है कि केवल वाइफ को ही ये प्रॉब्लम हो, हस्बैंड को भी हो सकती है।
राइट।
तो अगर आपको पता है उस थर्ड पर्सन का नाम, तो उस थर्ड पर्सन का नाम आपको 13 बार ले लेना है, ठीक है।
हम्म।
और 7 परिक्रमा लगा के ये जो है ये प्रज्वलित अग्नि में डाल देना है जो सामग्री है। अगर आपको नाम नहीं पता है तो फिर आपको ऐसी मनोकामना करनी है कि मेरे पति जो हैं वो सिर्फ मुझसे प्यार करें और उनका किसी के साथ जो भी अफेयर या प्रेम या अट्रैक्शन जो भी है वो ख़त्म हो जाए और कोई बाहर वाला हम दोनों के बीच में ना आ पाए। हस्बैंड भी सेम बोल सकता है, वाइफ भी सेम बोल सकती है। और सात परिक्रमा करके आप प्रज्वलित अग्नि के अंदर ये सारी सामग्री डाल दीजिए। आप जब ये अग्नि शांत हो जाए तो वहां से थोड़ी सी राख ले आइए।
जी।
वो राख लाकर आप एक तो थोड़ी सी अपने घर के मुख्य द्वार पे टांग दीजिए, ये नजर से भी बचाती है।
हम्म।
नजर का सबसे बड़ा टोटका है ये।
ओके।
इस अग्नि को अगर आप, जो आपकी उस दिन अग्नि जल रही है उसके बाद जो वो राख है वो लाकर अगर आप उसे काली पोटली के अंदर आप अपने मुख्य द्वार पर टांग लेते हैं तो आपके घर के अंदर नजर, बाधा, तंत्र, मंत्र, दृश्य, अदृश्य शक्तियां कभी घुस ही नहीं पाती, ठीक है।
वाओ।
और उसी भभूति को अगर आप अपने घर के सभी सदस्य के मस्तिष्क पे लगा देते हैं तो उनके साथ भी किसी तरह की कोई नकारात्मक शक्तियां नहीं चल पाती।
ठीक है, तो हम अपने पे आते हैं।
नाइस, वाह,
तो आप जो ये भभूति लेकर आएंगे, ये लाने के बाद आपको लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपने बेडरूम में उस जगह पर रख देना जहां आपके हस्बैंड सोते हैं। पलंग के नीचे रख दीजिए, पलंग के पीछे बांध दीजिए, जैसे भी आप कर सकते हैं आप ये कर लीजिए, उनमें बदलाव नजर आ जाएगा।
ग्रेट। बहुत सारे हस्बैंड ऐसे कमेंट्स भी करते हैं और जो हम फॉर्म डालते हैं वहाँ पे भी भेजते हैं कि उनकी वाइफ जो बिल्कुल श्योर है कि उनकी वाइफ घर में कुछ नेगेटिव कर रही है, जिसकी वजह से उनके मदर पे या उनके छोटे भाई पे, उनकी फैमिली पे दिक्कतें हो रही हैं। वो सिचुएशन में ऐसे हैं कि वो ना अपनी वाइफ को रोक पा रहे हैं, बहुत वेird सिचुएशन है घर की, मतलब वो एक बिल्कुल टॉक्सिक माहौल था जो मैं पढ़ रहा था, उनका पूरा जो उन्होंने लिखा था एक्सप्रेस भी नहीं कर पा रहा, तो ऐसा वो लोग क्या करें?
काली हल्दी आती है, आपने एक तो पीली हल्दी देखी होगी, इसी तरीके से काली हल्दी आती है। काली हल्दी के तीन आप टुकड़े ले लीजिए और जिस भी व्यक्ति से आपको पीड़ा है, जो ये सब आपके घर में करता है, उस व्यक्ति का नाम आप ग्यारह बार लेकर आप पहला राउंड काट के एक टुकड़ा डालिए, उसके बाद आप तीन राउंड काटिए, दूसरा डालिए, उसके बाद आप चार पूरे करिए और फिर तीसरा डाल दीजिए और प्रार्थना करिए कि उन जो भी व्यक्ति है उसको सद्बुद्धि मिले।
ओके, परफेक्ट। हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप जो फिजिकल रिलेशनशिप रहता है उसमें दिक्कतें आ रही हैं, लाइक सब कुछ सही है बट वो चीज़ अच्छे से नहीं हो पा रही, तो उसके लिए वो लोग क्या करें?
मैंने आपको बताया ना, इस दिन कामदेव जी का पुनः जीवन मिला था, उनको जीवित हुए थे।
जी, राइट,
तो इस दिन आपको शिवजी के मंदिर में जाकर पांच रंग उनको चढ़ा कर आने चाहिए, यानी कि पांच रंग का गुलाल उनको चढ़ाना चाहिए।
हम्म,
जिस दिन होलिका दहन होती है उस दिन की बात कर रही हूं मैं।
छोटी होली बोली जाती है ऐसे।
जी जी,
ओके, अच्छा ये क्यों बोला जाता है कि छोटी होली बड़ी होली? मेन होली तो फिर वही हुई जिस दिन पूजा है।
ऐसे तो छोटी दिवाली बड़ी दिवाली भी कहते हैं वो।
हाँ हाँ, ये क्या क्यों कर रहे हैं, बस ऐसी है, वेस्टर्न कल्चर हो गया।
हाँ, एक हाँ,
ओके, ओके नाइस।
वेस्टर्न तो नहीं है, हमारा ही है।
हाँ मतलब नहीं, वेस्टर्न वे में उन्होंने बना दिया ना कि ये छोटा ये बड़ा।
हाँ हाँ,
जिस दिन हमारे को मजे आ रहे हैं वो बड़ा हो गया, जिस दिन हमें पूजा करनी है वो छोटा हो गया।
नहीं, जिस दिन प्रमुख है उस दिन बड़ा हो गया।
नहीं, बोला उल्टा जाता है। अब आप देखो कि जिस दिन होलिका दहन होती है वो मेन है, राइट? उस दिन बोला जाता है छोटी छोटी होली है, और जिस दिन अगले दिन सुबह सब गुलाल मारते हैं और ये सब खेलते हैं उसको बड़ी होली कहा जाता है, बड़ी होली वाले दिन।
पूर्णिमा उसी दिन आती है ना बेटा। हाँ, इसीलिए
ओके, कुछ गलत, कुछ फैक्ट्स मेरे भी क्लियर होते हैं आप लोगों के साथ साथ। ओके परफेक्ट। हस्बैंड वाइफ का ये भी हो गया और बहुत सारे कमेंट्स थे इसमें याद कर रहा हूँ। मोस्टली हमने कवर करे। ओके, अब हम चलते हैं हेल्थ की तरफ। अब सबसे पहले तो जो लोगों को माइनर हेल्थ इश्यूज रहते हैं कि कोल्ड कफ हो गया, रेगुलर चीज़ें होती रहती हैं, सर दर्द हो जाता है, बैक पेन हो जाता है, जॉइंट पेन हो जाता है, मेरे को कोल्ड कफ बहुत रहता है, तो वो लोग क्या करें?
पांच गोमती चक्र सिर से सात बार घुमा के क्लॉकवाइज आपको जाके अग्नि में
जी दे देना, डाल देना।
डाल देना है। ये आप कर लीजिए तो इससे जो छोटे मोटे प्रॉब्लम्स होते हैं, हेल्थ के इश्यूज जो होते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं।
ओके और अगर किसी के घर में मेजर आ जाता है कि जैसे एकदम से आ जाता है कि कैंसर सेकंड स्टेज पे आ गया, थर्ड स्टेज पे आ गया, तो वो क्या करें?
धनिए के कुछ दाने ले लीजिए, पाँच या सात दाने धनिया साबुत, एक तांबे का सिक्का, दो गोमती चक्र, दो काली हल्दी, ये सारी सामग्री लेकर एक पोटली बना लीजिए छोटी, और उस व्यक्ति के ऊपर से सिर से लेकर पैर तक सात बार घुमा दीजिए और उसकी हाइट का एक काला धागा ले लीजिए, वो उसी पोटली पर बांधकर जलती हुई प्रज्वलित अग्नि में आप भेंट कर दीजिए।
ओके। ओके एक का कम उसमें फॉर्म में आया था कि बार बार एक्सीडेंट्स हो जा रहे हैं और उन्होंने गाड़ी भी बेच के दूसरी गाड़ी ली, बट फिर भी वो हो रहा है। तो पहले उनको लगा कि कहीं गाड़ी का कुछ वजह ना हो, लोहा नहीं फल रहा, ऐसे भी होता है, कलर नहीं फल रहा होगा, तो उन्होंने सब चेंज किया बट फिर भी एक्सीडेंट्स रुके नहीं। तो इसके पीछे क्या होता है, क्यों होता है?
देखो, ये जो हम जिस दिन होलिका दहन करते हैं ना, इसमें डंडा लगाना और झंडा लगाना, इसका बहुत महत्व होता है, ठीक है।
हम्म। ओके बताइए।
तो अगर किसी व्यक्ति के बार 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 एक्सीडेंट हो रहे हैं तो उसको कम से कम पांच लकड़ियां इस दहन से पहले जाके अपने हाथ से लगा देनी चाहिए और एक हनुमान जी के मंदिर में जाकर झंडा रोपण कर देना चाहिए, मतलब झंडा लगा देना चाहिए।
जी। ओके कोई भी झंडा।
हाँ, लाल रंग का झंडा।
ओके आ, एक चीज़ होती है जैसे घर में इलेक्ट्रॉनिक्स ख़राब हो जा रहे हैं तो कहा जाता है राहु की दिक्कत है, I don't know, but ये क्यों हो रहा है कि बार बार वॉशिंग मशीन ठीक कराई तो गीज़र ख़राब हो गया, गीज़र ठीक कराया तो एसी ख़राब हो गया, ऐसा भी होता है?
जिस दिन होलिका दहन होती है वहाँ से थोड़ी सी आप भभूत ले आइए और मैंने जैसे आपको बताया काले कलर के कपड़े में आप अपने घर के मुख्य द्वार पर टांग दीजिए। उसके बाद आप अपने पूरे घर के अंदर गौमूत्र का छिड़काव कर दीजिए अशोक के पत्ते से, और ये रात्रि के समय ही होगा कार्य, ये कर दीजिए, अपने आप आपके घर में जो भी ऐसी चीजें होंगी वो सही होने लग जाएंगी, मतलब शांत हो जाएगा।
ओके। ओके ये वाला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी मम्मियों के सवाल हैं और बहुत सारी वाइफ के, हस्बैंड की और बेटे की शराब की लत से घर बर्बाद होता जा रहा है, वो क्या करें?
होली वाले दिन, जिस दिन होली खेली जाती है, उस दिन भैरव बाबा के मंदिर में जाकर भांग अर्पित करके आइए।
ओके भांग सिर्फ, हम्म और कुछ मंत्र या सिर्फ मनोकामना मांगनी,
केवल आपको अपने मन की बात कह के आना है।
बाकी भैरव देख लेंगे। परफेक्ट।
इस दिन भैरव बाबा को इमरती और दही का भी भोग लगाया जाता है।
ओके उससे भी फल मिलते हैं। ओके बहुत सारे बच्चों का सवाल हमेशा ही रहता है कि हम बहुत सारे पेपर की तैयारी कर रहे हैं, कुछ भी सीए बन रहे हैं, आईएएस, आईपीएस, बहुत सारे गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो सबसे पहला कंसंट्रेशन, दूसरा क्या हम ऐसी चीज़ें करें कि हमारे, क्योंकि इतना हाई कंपटीशन है कि हमारे योग थोड़े और बढ़ जाएं या फिर हमारी मेहनत करने की हमारे को मोटिवेशन और बढ़ जाए।
बरगद का पत्ता होता है, उसके ऊपर एक सुपारी और एक हल्दी, पीली हल्दी की गांठ रखकर आप जलती हुई अग्नि के अंदर डाल दीजिए।
हम्म, हम्म। ओके, ये सारे उपाय जो होते हैं ये वैदिक एस्ट्रोलॉजी से हैं, तो ये ये हम नहीं करते हैं
वैदिक एस्ट्रोलॉजी बिल्कुल भी नहीं करते हैं।
क्योंकि आप बेसिकली आप एक पूजा कर रहे हैं, आप भगवान पे वो चीज़ें चढ़ा रहे हैं।
हाँ,
क्योंकि लोग, आई I tell you, हमने लास्ट पॉडकास्ट में, लास्ट या लास्ट लास्ट पॉडकास्ट में मैंने आपसे बोला था कि एक बहुत सारे लोग डरते हैं कि हम अगर उपाय कर रहे हैं तो समाज जज करेगा, और, और उनका डरना लाजमी भी है, क्योंकि अगर कोई गुड़गांव की सोसाइटी में कोई बीच चौराहे में या कुछ घर से बाहर निकल के कुछ करता है तो पूरे सारे के सारे जजमेंटल हो जाते हैं कि ये क्या कर रहा है, कुछ गलत तो नहीं कर रहा है, इस पर हमारे मतलब उसको एक नेगेटिव नज़र से देखने लगते हैं। और जैसे आप बताते हो तो ये सारी चीज़ें सात्विक हैं, ये सारी चीज़ें आप जो बता रहे हो ये सब सात्विक और वैदिक में आती हैं। तो वो एक पर्सपेक्टिव के साथ, इसलिए मेरे को बार बार ये पूछना पड़ता है कि ये नेगेटिव इफेक्ट तो नहीं करता, कि जिससे
देखिए, हम जो भी आपको सामग्री बताते हैं ना, हम आपको जो भी सामग्री बताते हैं, पहली बात तो ये है कि उसमें से कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपसे किसी और पर ट्रांसफर होगा, ठीक है।
जी। राइट,
दूसरी चीज ये है कि आप कोई ऐसी क्रिया नहीं कर रहे हो जो एक से उतर के दूसरे पर चली जाएगी।
हाँ हाँ।
आप जो चीजें भेंट कर रहे हो अग्नि को, वो अग्नि में जाते ही वो प्रकृति के अंदर विलुप्त हो जाएगी।
हाँ, भस्म हो गई।
और मैंने जैसे आपको बताया कि वो एक बहुत सिद्ध रात्रि होती है, उस दिन जितनी भी नकारात्मक शक्तियां होती हैं वो उसको अपने तरफ खींच लेती हैं और भस्म कर देती हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो जो भी उसके अंदर जाएगा वो उस दिन प्रकृति ग्रहण कर लेगी।
लवली, एग्जैक्टली यही मैं चाहता, क्योंकि वो वायु में तकदीर हो गया और राख में धरती में समा गया, यही ये लॉजिक पहुंचना चाहिए था। इसलिए मैं हर बार आपसे यही सेम सवाल पूछता हूँ बीच में कि जैसे जो लोग हैं उनको क्लैरिटी मिले, और जो लोग, बहुत सारे लोग सिर्फ इससे भी देखते हैं कि क्यों, क्यों बस वो देखना चाहता है कि क्यूरियस हैं, जैसे मैं हूँ, मैंने आज तक शायद एक भी कोई उपाय नहीं किया होगा, बट मेरे को सारे उपाय के पीछे की साइंस जाननी है सो दैट मेरे को नॉलेज मिले, मेरे को एक्चुअल में पता लगे कि हाँ ये भी चीज़ है जो एग्जिस्ट करती है। ऐसे भी बहुत सारे लोग देखते हैं तो उनको और क्लैरिटी मिलेगी, तो इसलिए लॉजिक ढूंढ रहा होता हूँ मैं AdornTalks में, बस लॉजिक ढूंढ रहे हैं। ओके, सो, uh, बहुत सारे हेल्थ की हमने बात करी, हमने मनी की बात करी, हमने बात करी हस्बैंड वाइफ और सारे रिलेशनशिप की।
एक, एक तो इतने सारे टीनेजर्स गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला एक ये मैटर मेरे को लगता है अब मेच्योर होंगे, अब मेच्योर होंगे, बट जब इनके ऑडियो मैसेजेस आते हैं या जब ये फॉर्म में अपनी पूरी कहानी लिखते हैं तो शायद मैं इस चीज़ को समझ नहीं पाता, बट जब वो उस इमोशन में होते हैं कि एक्चुअल में किसी को किसी ने छोड़ दिया या चीट कर दिया, तो शायद हम बहुत मजाक में ले लेते हैं। पर वो जो बंदा फील कर रहा है, अगर वो इतना बड़ा मेरे को चिट्ठा लिख रहा है, तो वो उसके पीछे जब मैं बहुत डीप डाउन बैठ के सोचता हूँ तो बहुत हाई इमोशन है, हम उसको मजाक में ले रहे हैं। तो वो डीप डाउन जो एक्चुअल में सीरियस हैं वो लोग क्या करें?
सबसे पहले तो आप ठाकुर जी के मंदिर में जाइए और उन्हें गुलाल अर्पित करिए, ठीक है।
ओके।
और बहुत सारे लोगों को ये शायद पता नहीं है कि चंदन का गुलाल ही उन्हें लगाया जाता है।
ठाकुर जी को।
हाँ, और चंदन के अंदर ही नेचुरल कलर्स को मिला दिया जाता है, वही उनको भेंट किया जाता है, ठीक है।
ओके।
पर आप जैसा भी जो भी कर सकते हैं, आप जाकर उन्हें गुलाल अर्पित करिए और साथ में उन्हें मीठे का भोग ज़रूर लगा कर आइए और उनसे कहिए कि ऐसी ही मिठास हम दोनों के बीच बनी रहे, हमारे प्रेम में बनी रहे, और जिस तरह के रंग आपको हमने भेंट किए हैं, इतने ही प्यारे रंग हम दोनों के जीवन में हमेशा खुशियां बनकर आते रहे।
हम्म। परफेक्ट। ये हो गया जो जुड़ना चाहते हैं। अब एक उनके लिए जो जुड़ना नहीं चाहते पर मूव ऑन भी नहीं कर पा रहे, मतलब उसमें एक इंसान में फंस गए हैं, मेंटली बहुत ज़्यादा फंस गए हैं, पर चाहते हैं कि निकल जाएं, पर बार बार उसी थॉट्स में घुस जाते हैं, नेगेटिव और डिप्रेशन वाली स्टेज में आते हैं, वो लोग क्या करें?
जो ये राख होती है, जब अग्नि पूरी प्रज्वलित हो जाती है तो जिसकी जो भस्म होती है, इस भस्म को आप रात्रि को अपने घर ले आइए।
जी।
अगले दिन आप होली जैसे भी आप खेलते हैं, होली वोली खेल लीजिए। दिन के बाद आप एक लोटे के अंदर थोड़ा सा जल डालकर उसमें ये भस्म मिला लीजिए और जाकर शिव जी के मंदिर में उनको अर्पित कराइए,
जी। आ, एक सबके लिए सवाल, होली कैसे खेलनी चाहिए?
बहुत प्यार से।
लाइक कैसे? अभी तो बहुत पता नहीं अंडे भी मारते हैं, सब कुछ हो रहा है।
नहीं भाई देखिए, हम तो नहीं इस तरह से होली मानते, क्योंकि हम तो होली वाले दिन भी ज़्यादातर फूलों की होली खेलते हैं या गुलाल की होली खेलते हैं।
हाँ, ऑफ कोर्स। हम्म हम्म।
यही दो होली होती हैं जो हम मेन खेलते हैं। अब खेलने वाले तो बहुत तरह की होलियाँ खेलते हैं, पर ये रंगों का और प्यार का त्योहार है। कहते हैं ना, होली वाले दिन दुश्मन भी दोस्त बन जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो आप प्रेम से खेलिए, उत्साह से खेलिए, उत्सव की तरह खेलिए।
Right.
किसी को चोट पहना पहुंचाने के लिए, किसी को हर्ट करने के लिए कोई त्योहार मत मनाइए,
I tell you one thing, Holi वाले दिन ही सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ होती है रोड पे।
क्योंकि सबसे ज़्यादा दारू पी जाती है,
हाँ, सबसे ज़्यादा मैंने हाथापाई खून खराबा भी होली वाले दिन होते हुए देखा है।
क्योंकि लोग नशे में ज़्यादा आ जाते हैं।
अब ये क्या है, ये क्यों हो रहा है ऐसा? कलयुग।
कलयुग है,
हाँ। हम्म, तो इसको रोका कैसे जाए?
प्रेम से।
हम्म।
आपके अंदर जितना ज़्यादा प्रेम होगा ना, आप उतना ज़्यादा इन चीज़ों से दूर हो जाएंगे।
राइट। एक जनरल सवाल सबके लिए।
लोगों के लिए प्रेम क्या है? सिर्फ एक बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, हस्बैंड वाइफ, एक माँ को अपने बच्चे से, एक बच्चे को अपनी माँ से।
हम्म।
प्रेम तो हर किसी से हो जाता है।
ये प्रेम का हुआ, ये तो मोह हुआ ना। एक माँ को अपने बच्चे से, एक बच्चे को अपनी माँ से, या हस्बैंड वाइफ या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड।
ये बात समझ में आ जाए तो फिर प्रेम सार्थक ना हो जाए।
हम्म। लाइक प्रेम तो
प्रेम तो सब चीजों से होता है।
आई फील प्रेम जितनी अटैचमेंट है उतनी ही डिटैचमेंट, एक फ्रीडम है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है।
हम्म। इतना मेच्योर कैसे हो रहा हूँ मैं आज? <laughs> वाइब्स है शायद, हूँ नहीं मैं इतना मेच्योर। <laughs> ओके, मूविंग ऑन। तो प्रेम से आप होली खेले, चाहे जिस, जिस जैसे भी खेले, अगर आप लठमार होली भी खेल रहे हैं तो प्रेम से लठ मारे, हाँ, चाहे तेज मारे पर प्रेम से मारे।
प्रेम से खेलिए।
लठमार होली के पीछे क्या लॉजिक है?
ये बेसिकली एक तरीका है वहाँ पे लोगों का एंजॉय करने का। तो ये क्या होता था कि देवर भाभी के बीच ज़्यादा खेली जाती थी।
हाँ। आ, ओके।
तो उसमें ये होता था कि देवर भाभी को छेड़ रहा होता था और फिर भाभी उसको लठ मार रही होती थी, है ना।
हाँ। हाँ।
और जैसे माँ यशोदा जो है वो ठाकुर जी के पीछे जाती थी छड़ी लेके, तो इसी तरीके से कि मतलब प्रेम में कि तू छेड़ रहा है ले, और वो फिर अपने आप को बचा रहा होता है कि अच्छा तू मारेगी ले मैं बचूंगा करके।
भागते थी। हाँ, हाँ। हम्म। हाँ। तो एक हाँ,
तो ये बहुत प्यारा भाव है अगर इसको, हाँ,
ये भी एक भाव है जिसको लाइक हमारे हिंदू धर्म में हर एक चीज एक्सप्रेस कर दी गई ना, कुछ भी होगा ऐसा जो नहीं हुआ, कुछ भी, लाइक आई फील,
सब कुछ है। दुश्मनी भी प्यार से निभाएंगे, ये वो भाव है।
हाँ, और हर चीज़ लाइक जिन चीज़ों के बारे में शायद आज बात करते हुए ऑकवर्ड हो जाते हैं वो सब भी बताया गया, सारे चीज़ें।
और इस भाव से एक और चीज निकल के आती है कि जिससे आप प्रेम करते हो ना, उसकी मार भी प्यारी लगती है, उसकी छड़ी भी फूलों जैसी लगती है।
हम्म, हम्म। टॉन्ट भी अच्छे लगते हैं।
हाँ।
हाँ हाँ, राइट, परफेक्ट। अभी ये देख के मेरी मम्मी मारेंगी टॉन्ट मेरे को।
<laughs>
<laughs> ओके, ऑलमोस्ट हमने सब कवर कर लिया सारे लोगों की। आई होप समस्या पूरी हो गई हो। जिन लोगों को लग रहा है नहीं हुई, आप प्लीज़ फॉर्म भर दीजिए या कमेंट्स में करिए। पूरी टीम रिव्यू कर रही होती है, मैम की भी मेरी भी, आपके हर एक कमेंट। और एक, एक स्पेशल चीज़ आपको बताता हूँ, मैम भी कमेंट पढ़ती हैं, क्योंकि मैम मे, मेरे को शायद एक दिन बाद मैं पढ़ रहा हूँ, क्योंकि हम पॉडकास्ट डाल के हम रात को डालते हैं, अलग-अलग चीज़ों में फंस जाते हैं, पर मैम जब भी फ्री होती है ना, मैम कमेंट पढ़ती हैं और कोई भी इंटरेस्टिंग कमेंट होता है तो मैम पहला कॉल कर देती हैं कि अरे आपने वो पढ़ा, आपने ये पढ़ा, और मेरे से ज़्यादा अप टू डेट आपके सारे कमेंट्स मैम को पता है सारे, तो जो मैं भी मिस कर देता हूँ, हालांकि मैं भी पढ़ता हूँ, पर मैम से जितने मेरी टीम भी इतना रिव्यू नहीं कर सकती जितना मैम ने कमेंट्स पढ़ लिए होंगे। तो आप कमेंट करते रहें, कुछ नहीं पता आपकी कौन सी बात मैम तक पहुँचे और मैम आप तक पहुँच जाए। तो
ठाकुर जी आप तक पहुंच जाए।
हाँ एग्जैक्टली, ठाकुर जी आप तक पहुँच जाए, उनकी ब्लेसिंग आप तक पहुँच जाए। हालांकि इसके माध्यम से आप तक पहुँच ही रही हैं और आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहें और बस प्रेम से रहें। तो बस इतना ही बोलना चाहूँगा। आ, आ, आज नहीं पूछूंगा how was as a host, क्योंकि वो पहले ही मैंने बता दिया। सो सिर्फ हैप्पी होली मेरी तरफ से, मैम की तरफ से, और
<laughs> हैप्पी होली, हैप्पी होली। आप बहुत खुश रहिए, आप लोगों के जीवन में ये होली बहुत सारे रंग लेकर आए, आपके अंदर के बहुत सारे नकारात्मक गुणों को, अवगुणों को निकाल कर बाहर कर दे, आपके जीवन की सारी की सारी परेशानियों को भस्म कर दे, आपके जीवन की सारी की सारी जितनी आपकी द्वंद्व हैं, जितने द्वेष हैं, जितनी नफरत हैं, उन सबको हमेशा के लिए समाप्त कर दे। ठाकुर जी बस आपके जीवन में कुछ रखे तो खुशियाँ, प्रेम और एक दूसरे के लिए अपार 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 प्रेम।
संपूर्ण ही हो जाती है चीज़ें। और एक चीज़ बोलना चाहूँगा, प्लीज़ कमेंट करो, मैम को मोटिवेशन मिलती है आपके कमेंट से। कमेंट करो कि जो हमारे को जन्माष्टमी में बड़ा वाला एपिसोड लेके आना है, पाँच छः घंटे दस घंटे का, उसके लिए मैम को मोटिवेट रखो क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
<laughs>
और आज छोटा सा आपको ट्रेलर मिला जहाँ पे राधा कृष्ण जी की उन्होंने बातें बताई, ऐसे ही वो उसमें सब निकलवा दूंगा मैं बाहर, जितना हो सकेगा सब निकलवा दूंगा। और कहाँ कहाँ हम रिकॉर्ड करेंगे हमें भी नहीं पता है कैसे होगा, कहाँ हमारे को कृष्ण जी ले जाएंगे। बस आप कमेंट करो और मैम को मोटिवेट रखो। That's all, thank you so much ma'am, एक बार फिर से पॉडकास्ट करने के लिए, एक बार फिर से AdornTalks Hindi podcast में आने के लिए thank you so much ma'am.
Thank you बेटा, thank you, thank you, धन्यवाद।
Radhe Radhe.
जय श्री कृष्णा।